नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे हैं। सो गाइस, Russia और यूक्रेन जो इशू है, जो वॉर है, जो इन्वेजन है, जो भी आप कह लीजिए इसको, ये पूरी जो है हर जगह ट्रेंड कर रहा है। Whether it's news, whether it's international news, whether it's newspaper, headline, सुर्खियां, प्राइम टाइम, हर समय जो है Russia और यूक्रेन का ही जो है चर्चा की जा रही है। इसमें जो भारत का जो है भूमिका जो है, india का क्या रोल है, ये बहुत ही जो है अब एक अजीब सी जो है सिचुएशन में india अपने आप को पा रहा है, जहाँ पे india जो है ना ही खुल के Russia के खिलाफ बोल पा रहा है, ना ही जो है सपोर्ट कर पा रहा है अपने वेस्टर्न दोस्तों को। तो गाइस, अब जो है आज यानी कि जो है United Nation Human Right Council के अंदर वोटिंग हुई थी, जिसमें भी india एब्सटेन कर गया। So guys, this was the third occasion, ये तीसरी बार हुआ कि india एब्सटेन कर गया वोटिंग के अंदर, ओके, यूनाइटेड नेशन के अंदर। तो बच्चों, एब्सटेन करना क्या होता है बेसिकली हम ये जानते हैं। तो यूनाइटेड नेशन गाइस कई सारे ऑर्गन्स और कई सारी बॉडीज के थ्रू जो है काम करता है, अपने को पता है, जिसमें जनरल असेंबली, वर्ल्ड पार्लियामेंट जो है कहते हैं, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है, जिसमें हर देश को एक सीट मिली हुई, एक वोट मिला हुआ है यूएनजीए के अंदर। Okay, then there is United Nation Security Council, जिसका काम दुनिया में अमन शांति बनाए रखना है, पावरफुल बॉडी बताया जाता है इसको, पावरफुल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशन का। तो यही सबसे पहले बच्चों यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में ही जो है वोटिंग हुई थी। इसके परमानेंट फाइव मेंबर होते हैं, जो कि Russia, चाइना, यूएसए, फ्रांस और आपके यूके हैं, ठीक है। इसके दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं, जो कि दो साल के लिए बने चुने जाते हैं। ओके, सो इत्तेफाक से बच्चों ये ऐसा समय था कि Russia जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का फरवरी का जो महीना था, लास्ट मंथ, इसमें प्रेसिडेंट था यूएनएससी का, और india भी जो है गाइस आपके टेन नॉन परमानेंट मेंबर में शामिल था। तो यहाँ पे बच्चों india को जो है वोटिंग करनी थी, यूएसए यहाँ पे एक रेजोल्यूशन लेके आया कि जिसमें कि you know आपको एक रेजोल्यूशन पास करना था ताकि यूएनएससी एक्शन ले पाए Russia के इस एग्रेशन के खिलाफ, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस यूएसए ने इस रेजोल्यूशन को स्पॉन्सर किया, इनिशिएट किया, और यहाँ पे india, चाइना, ओके, और यूएई, india और यूएई नॉन परमानेंट मेंबर अभी बने हुए हैं फिलहाल के लिए, ये दोनों एब्सटेन कर गए, और चाइना भी एब्सटेन कर गया वोटिंग से, ठीक है। वो परमानेंट फाइव का परमानेंट मेंबर है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का। तो वही जब भी UN में वोटिंग होती है तो वही बेसिकली आप उसको उस रेजोल्यूशन को यस कर सकते हो, पास कर सकते हो, नो कर सकते हो, या आप न्यूट्रल रह सकते हो, गायब हो सकते हो। मतलब वो एक डिप्लोमेटिक एक बेसिकली एक तरीका होता है बचने का, हाँ या ना बोल के आप खामोश भी रह सकते हो उस बात पे। तो जो चाइना और india और यूएई दुनिया की नज़रों में आ गए कि ये जो तीन देश हैं बेसिकली सपोर्ट कर रहे हैं Russia को, ओके, वोटिंग नहीं कर रहे। अल्टीमेटली बच्चों यूएनएससी के इस रिजोल्यूशन को वीटो कर दिया Russia ने, क्योंकि परमानेंट फाइव मेंबर है तो उसका वीटो पावर है, तो उसने वीटो कर दिया और ये रेजोल्यूशन पास नहीं हो पाया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बच्चों यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में भी इस पे मुद्दा उठा जहां पे 193 मेंबर, सारे यूनाइटेड नेशन मेंबर वहां पे जो है उसके सदस्य हैं, और वहां पे भी गाइस जो है india एब्सटेन कर गया वोटिंग करने से, जो कि दोबारा वेस्टर्न जो कंट्रीज हैं उनको बुरा लगा और यूक्रेन को भी बहुत बुरा लगा, जिसकी वजह से यूक्रेन ने जो है कई कदम भी उठा लिए, india को बोला, और जो है वहाँ पे कई सारे रूमर्स हैं, उन पर ज़्यादा ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा। तो this was the second time basically guys India helped in the past 10 days. Okay, Russia को इनडायरेक्टली सपोर्ट कर रहा है india UN के अंदर एब्सटेन करके वोटिंग पे। और आज गाइस जो है आपके United Nation Human Right Council में एक रिजोल्यूशन लाया गया कि एक इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन जो है करी जाए russia के खिलाफ, क्योंकि russia जो है यहाँ पे एग्रेशन दिखा रहा है, तो उसके लिए United Nation Human Right Council में जो है आपके रेजोल्यूशन लाया गया, तो कि russia जो है ह्यूमन राइट, मानव अधिकार का जो है उल्लंघन कर रहा है यूक्रेन के अंदर। तो ये मेरे हिसाब से एक सेंसिटिव मुद्दा यहाँ पे बन जाता है, और यहाँ पे जो है भी india जो है एब्सटेन कर जाता है United Nation Human Right Council के में भी। इसमें भी गाइस अभी india जो है मेंबर बना हुआ है फिलहाल तो। Okay, so here also India abstain. So this is the third time guys India has abstained, okay, in the United Nation. India बच्चों अभी अब बेसिकली ना ही you know perfectly waste के साथ अलाइंड है इसी समय, और ना ही हम कंप्लीटली जो है वो russia को सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि दोनों से ही हमारे अच्छे संबंध हैं। So it's a transition phase basically. और india की गाइस ये मजबूरी आप समझ लीजिए कि india जो है russia का साथ नहीं छोड़ सकता। russia हमारा बहुत पुराना दोस्त है, 60% ज़्यादा मिलिट्री के जो हथियार हैं, हमारे डिफेंस के जो इक्विपमेंट्स हैं, वो आपके जो है हमारे russia से ही you know लिए हुए हैं। उनकी सर्विसेज, उनका सप्लाई चेन, उनका जो मेंटेनेंस है, सब russia पे ही डिपेंडेंट है। और russia और india पुराने ऐतिहासिक दोस्त रहे हुए, तो ऐसे समय में india जो है नहीं नाराज़ करना चाहता russia को, जब russia को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो गाइस यूएनएचआरसी का जो ये रिजोल्यूशन है, इसमें जो है ये कंट्रीज जो हैं आपको दिख रहे हैं, ग्रीन वाले जो हैं इन्होंने सबने यस किया है कि हाँ russia के खिलाफ एक इंक्वायरी करी जाए इंटरनेशनल, कि उसने ह्यूमन राइट वॉयलेशन किए हैं, एक you know agency बनाई जाए। तो मेजोरिटी ऑफ देशों ने हाँ बोला है इसमें, दो देशों ने ना बोला है, एक तो russia खुद वो ऑब्वियसली वो तो ना ही बोलेगा, और एक एरिट्रिया ने भी ना बोला है। बाकी एब्सटेन करने वाले देशों में जो मेन देश चाइना है एक तो, ठीक है, अगेन पाकिस्तान ने भी एब्सटेन कर गया, पाकिस्तान भी अपने russia के साथ दोस्ती बढ़ाना चाह रहा है, और india भी जो है एब्सटेन कर गया है, ओके, नामीबिया भी एब्सटेन कर गया है, ओके, india भी एब्सटेन कर गया है, so here is India, okay, Kazakhstan भी एब्सटेन कर गया है, ठीक है। तो बच्चों आगे जाके ये प्रॉब्लम हो सकती है india को कि वेस्टर्न नेशंस अभी तो जो है Russia को संभाल रहे हैं, अभी तो आग लगी हुई है, उसको बुझाने में उनका ध्यान है, लेकिन बाद में वो बहुत ज़्यादा india को परेशान करने वाले हैं, कर सकते हैं और मेरे हिसाब से करेंगे वो कि भाई अब आप क्लियरली जो है russia से जो है अपने रिश्ते नाते तोड़िए और जो भी आपकी जो है लेन देन है वो बंद कीजिए russia से। तो ये बच्चों आग जो है अभी यूक्रेन और russia में लगी हुई है, india में भी जल्दी पहुंची जाएगी और मेरे हिसाब से एक बहुत ही पॉलिटिकल एक टफ डिसीजन रहेगा, एक पॉलिटिकल चैलेंज रहेगा कि india को जो है क्या करना चाहिए, क्योंकि russia को हम क्लियरली जो है उसको अब जो भी है उसकी गलती है या जो भी है वो मुद्दा नहीं है, बट india को जो है स्टैंड लेने पे मजबूर करेगा अमेरिका और यूरोपियन डेमोक्रेटिक नेशंस के आप जो स्टैंड लीजिए russia के साथ अपने जो भी संबंध है, जो भी हथियार वथियार जो भी खरीद फरोख्त आप कर रहे हो उसको रोकिए। सो ये आने वाले समय में एक प्रॉब्लमेटिक चैलेंज बन सकता है। एग्जामिनेशन के हिसाब से बच्चों सारी बॉडीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, United Nation, General Assembly, Security Council, Human Right Council, क्योंकि सब न्यूज़ में रहा है। सो अच्छे से इनको आप जो है पढ़ लीजिएगा। I hope आपको ये एब्सटेन करने का इशू समझ में आ गया। तो वही UN में जब भी कुछ वोटिंग होती है, कोई रेजोल्यूशन में, तो तीन ऑप्शन होते हैं, तो देश यस कर सकता है, सपोर्ट कर सकता है या नो कर सकता है, या एब्सटेन कर सकता है। देखो तो india ने तीनों टाइम ही जो है russia को बचाया है एक तरह से, और उसके खिलाफ कुछ भी जो है एक्शन लेने के लिए india जो है अपना सपोर्ट नहीं दे रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर, ठीक है। So I hope you understood the topic. Okay, so guys please share the class and please subscribe the channel and please like the video. Okay, आप Unacademy के बच्चों सब्सक्रिप्शन से भी जुड़ सकते हो, अभी अच्छा ऑफर चल रहा है, 35% discount you can get, you can use the code SID UPSC, S I D U P S C, और आप जो है सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। बच्चों सिड UPSC कोड से सिर्फ आपको डिस्काउंट ही नहीं मिलेगा, बल्कि मेरे द्वारा बहुत ही कम कोड हैं जो एक्चुअल में जिनसे मेंटरिंग मिलती है टेलीफोनिक, और आपको direct one to one mentoring मिलेगी। 5 बार मैंने एग्जाम क्लियर किया है, उसका आपको पूरा फायदा मिलेगा। प्लस एक स्टैंडर्ड प्लान है, आइकॉनिक एक प्रीमियम प्लान है। कॉम्बो मतलब आप ऑप्शनल भी पढ़ सकते हो जीएस के साथ में, तो आप कोई सा भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। 2 साल का, 1.5 साल का मेरे हिसाब से अच्छा रहता है। कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लीजिएगा। प्लस लेना आइकॉनिक ले लेना है, आप डिसाइड करिए कौन सा लेना है। आइकॉनिक एक प्रीमियम प्लान है जिसमें आपको पर्सनल मेंटरिंग Unacademy की तरफ से मिलती है, मेंस की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस डेली होती है, कुछ वैल्यू एडिशन मटेरियल मिलता है। मैं आपको जो है दोनों में ही मेंटरिंग प्रोवाइड करूंगा, मेरे से डायरेक्टली प्लस लीजिए चाहे आइकॉनिक लीजिए, तो जो फायदा उठा सकते हो। कुछ दिनों के लिए डिस्काउंट है ये, limited period of time, exam भी आपका नज़दीक है। अच्छे से सब्सक्रिप्शन लीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। गाइडेंस में 9 तारीख से बैचेस चालू हो रहे हैं, इन बैचेस में एनरोल करके टॉप एजुकेटर्स के द्वारा 2-2 घंटे की क्लास होती है regularly, without any gap, without any skipping of anything. Okay, पूरा टाइम टेबल आपको पहले ही मिल जाता है। तो एक सब्सक्रिप्शन से बच्चों आप कितने भी बैचेस में पढ़ सकते हो, कितने भी एजुकेटर्स की क्लासें कर सकते हो, कितना भी मटेरियल आप डाउनलोड कर सकते हो, कितने भी टेस्ट आप दे सकते हो, कितने भी आप वीडियोस देख सकते हो एक दिन में। आप चाहो तो जीएस ऑप्शनल साथ में कर सकते हो या पहले अपना जीएस कर सकते हो। किताबें, पूरा किट आपके घर पे फिजिकल डिलीवरी कर दी जाएगी। इसकी प्राइस भी सब्सक्रिप्शन में इंक्लूडेड है, जिसमें कि 20 किताबें हैं जो आपका पूरा syllabus कवर करती है, ठीक है। So go for it guys, don't think much and you will, I am sure that you will thank me later. Use the code SIDUPSC so you get extra benefits above and beyond the benefits which Unacademy give you.
ये मेरी तरफ से आपको जो है बेनिफिट्स मिलेंगे, पर्सनल मेंटरिंग गाइडेंस पर्सनली मेरे द्वारा आप हमेशा जो है जुड़े रहोगे, चाहे आपका सब्सक्रिप्शन एक साल का रहे या डेढ़ साल का हो, आपका और हमारा रिलेशन हमेशा रहेगा। And you will be associated with me, you will be having my personal phone number, you will be in my team, everything will be there to help you. I will also provide you extra value addition material, okay, a short telephonic mentoring guidance. Okay, so guys go for it, it will definitely help you. Okay, loan पे भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, नीचे ही लिंक है लोन का, और जो है आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा सिड UPSC, यहाँ पे आपको बाकी जानकारी, नोटिफिकेशंस, फ्री क्लासेस के पीडीएफ्स वगैरह, you will everything you will get here. Sid UPSC Telegram channel जो है आप ज्वाइन कर लीजिए। All right, so I hope guys आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ओके, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। ऑल राइट, एंड जुड़े रहिए। Okay, all the very best, let's crack it.